नमस्ते, मैं हूं मानस समर्थ और अगर आप में से किसी को भी सेक्स रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम है तो फिर आपको परेशान होने की या घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप अकेले नहीं हैं। इस दुनिया में हर चार में से एक मेल को ये प्रॉब्लम है। तो आज जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये है इम्पोर्टेंस यानी कि सेक्स रिलेटेड प्रॉब्लम, जिसको हम हिंदी में नपुंसकता कहते हैं। और यही रीज़न है कि आजकल जगह जगह अगर आप देखे हुए तो मशरूम की तरह ये आईवीएफ सेंटर्स खुल रहे हैं और ये खुलते हुए नए नए बड़े बड़े आईवीएफ सेंटर ये बताते हैं कि कितनी तेज़ी से ये सेक्स रिलेटेड प्रॉब्लम यानी कि नपुंसकता, इम्पोर्टेंस हमारी इंडिया में, हमारे देश में बढ़ रही है। आयुर्वेद के हिसाब से जो इम्पोर्टेंस होती है, नपुंसकता होती है, ये छः प्रकार की होती है। लेकिन आज हम इस वीडियो में जो मेन तीन तरह की प्रॉब्लम है सेक्स रिलेटेड, उसकी बात करेंगे। तो पहली जो प्रॉब्लम है वो है Erectile Dysfunction, जिसको कि तनाव की कमी यानी कि पेनिस में तनाव की कमी, इसको बोलते हैं Erectile Dysfunction. ये पहली प्रॉब्लम है जो मेन प्रॉब्लम है। दूसरी प्रॉब्लम है Premature Ejaculation यानी कि शीघ्र पतन, ये दूसरी मेन प्रॉब्लम है। और तीसरी प्रॉब्लम है Low Sperm काउंट यानी कि शुक्राणु की कमी। तो ये तीन मेजर और मेन प्रॉब्लम है जिस प्रॉब्लम को आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए जानते हैं कि जो नपुंसकता है, इंपोर्टेंस है, इसके कॉजेज क्या हैं, कारण क्या है और इसका ट्रीटमेंट क्या है। और अभी मैं बताऊंगा कि ये जो आप दो रिपोर्ट देख रहे हैं, एक ये रिपोर्ट है और इसी पेशेंट की ये रिपोर्ट है। इस पेशेंट का जो स्पर्म काउंट था वो 42 मिलियन के करीब था। शादी को दो साल हो गए थे, लेकिन इनकी वाइफ जो है वो प्रेग्नेंट नहीं हो रही थी because इनका जो शुक्राणु थे, इनका जो स्पर्म काउंट था वो बहुत लो था। लेकिन इन्होंने एक महीने की ट्रीटमेंट के बाद केवल डाइट प्लान चेंज करके, कुछ आयुर्वेदिक चीज़ें यूज़ करके इनको जस्ट वन मंथ में जो रिपोर्ट देखेंगे ये 42 मिलियन से 82 मिलियन जो इनके स्पर्म काउंट हो गए। तो कहने का मतलब ये है कि बहुत आसानी से आप इसको घर पर बैठे ऑनलाइन ट्रीटमेंट लेकर या खुद से भी आप इसको ठीक कर सकते हो। तो आज हम इसी वीडियो में यही जानेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे कि Erectile Dysfunction यानी कि तनाव की कमी ये क्या होती है। देखिए जो तीनों प्रॉब्लम है, ये तीनों अलग अलग प्रॉब्लम है। तो अगर हम बात करते हैं कि Erectile Dysfunction क्या होता है, अगर कोई भी इंसान फिजिकल रिलेशन बनाना चाहे, सेक्सुअल रिलेशन बनाना चाहे, लेकिन उसके पेनिस में इरेक्शन नहीं है यानी कि तनाव नहीं है, तो इसको बोलते हैं Erectile Dysfunction यानी कि तनाव की कमी। और दूसरी जो होती है वो होती है Premature Ejaculation. इसका क्या मतलब होता है, जिसको कि हिंदी में शीघ्र पतन बोलते हैं, कि जब भी कोई इंसान फिजिकल रिलेशन बनाना चाहता है, सेक्सुअल रिलेशन बनाना चाहता है, तो Erectile Dysfunction की प्रॉब्लम उसे नहीं है, यानी कि उसके पेनिस में इरेक्शन है, लेकिन वो जैसे ही सेक्सुअल रिलेशन बनाता है तो तुरंत वो डिस्चार्ज हो जाता है। उसको बोलते हैं Premature Ejaculation, यानी कि जितना प्रॉपर टाइम उसको होल्ड करना चाहिए था उतना वो होल्ड नहीं कर पाता और जल्दी डिस्चार्ज होता है, जिसको बोलते हैं शीघ्र पतन। ये दूसरी प्रॉब्लम है। तो आइए जानते हैं कि जो Erectile Dysfunction यानी कि तनाव की कमी और Premature Ejaculation यानी कि शीघ्र पतन, इसके कारण क्या है कि जब तक हम कारण को जान नहीं पाएंगे तब तक हम इसका इलाज नहीं कर पाएंगे और तब तक हम अपने आप को ठीक नहीं कर पाएंगे। तो अगर हम इसकी बात करते हैं इसका कारण क्या है, तो सबसे पहला कारण है वो है स्ट्रेस एंड एंग्जाइटी। यानी कि अगर आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी है, तो ये सेक्स रिलेटेड प्रॉब्लम आपको रहेंगी रहेंगी। हमारे पास जितने भी पेशेंट आते हैं उसमें मोस्टली पेशेंट ऐसे हैं जो IT sector से हैं, उनको बहुत टेंशन रहती है, बहुत स्ट्रेस रहता है, हमेशा घर में बैठे रहते हैं, मशीन के आगे बैठे रहते हैं, कोई फिजिकल एक्टिविटीज़ नहीं होती, बहुत ज़्यादा वर्क प्रेशर है, बहुत ज़्यादा लोड है, जिस वजह से उन्हें स्ट्रेस और एंग्जाइटी है, जिसकी वजह से इनको ये प्रॉब्लम आ रही है। इसमें सबसे जो मेजर प्रॉब्लम है वो होती है पुअर ब्लड सर्कुलेशन। देखिए, एक बड़ा सिंपल सा प्रोसेस है कि जब भी कोई मेल एक फिजिकल रिलेशन बनाना चाहता है, सेक्सुअल रिलेशन बनाना चाहता है, तो ब्रेन जो हार्ट को है वो सिग्नल देता है और हार्ट बड़ी तेज़ी से ब्लड सप्लाई करता है पेनिस को। तो अगर किसी का ब्लड सर्कुलेशन पुअर है, यानी कि ब्लड सप्लाई जो है, जो ब्लड वेसल है उसमें सप्लाई सर्कुलेशन ठीक नहीं है, तो समझिए कि उसे ये प्रॉब्लम होनी ही होनी है। और इसके जो रीज़न होते हैं पुअर ब्लड सर्कुलेशन के, वो होता है स्मोकिंग अगर वो करता है, ड्रिंकिंग करता है, किसी को डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है तो भी प्रॉब्लम होगी कि उनका, उनका उसका खून जो है वो काफ़ी गाढ़ा हो जाता है। किसी को हार्ट डिजीज़ है वो भी दवाइयाँ लेता है और वो दवाइयाँ उसके हार्ट के, हार्ट को बड़ा वीक करती है, उसके हार्ट को कमज़ोर कर देती हैं, स्लो चलता है, जिसकी वजह से ब्लड का फ्लो ठीक नहीं रहता। या जिसको ओबेसिटी यानी कि मोटापा होता है उसका भी ब्लड फ्लो ठीक नहीं रहता। तो ये जो चीज़ें होंगी इसकी वजह से ये पूरा ब्लड सर्कुलेशन होता है, जिसकी वजह से ये प्रॉब्लम आती है। और तीसरी प्रॉब्लम है ये है लो टेस्टोस्टेरोन प्रॉब्लम। ये एक हार्मोन है और ये हार्मोन का लेवल जब कम हो जाता है तब ये प्रॉब्लम आती है। ये हार्मोन कम क्यों होता है? एक तो एज फैक्टर की वजह से होता है कि जैसे जैसे एज बढ़ती है ये हार्मोन का लेवल कम होने लगता है, या कोई इंजरी है, कोई इन्फेक्शन है उसकी वजह से कम होता है, कोई एलोपैथी मेडिसिन ले रहा है उसकी वजह से कम होता है, खासकर जो ब्लड प्रेशर की मेडिसिन ले रहा है या एंटी डिप्रेसेंट ले रहा है मेडिसिन या एंटी एलर्जिक मेडिसिन ले रहा है, जिसकी वजह से ये सब प्रॉब्लम आती है। इसके अलावा स्लीपिंग प्रॉब्लम की वजह से भी ये दिक्कत आती है, Sexual Problem आती है, क्योंकि जब स्लीपिंग प्रॉब्लम होती है तो हमेशा बॉडी में एक टायर्डनेस रहती है और टायर्डनेस की वजह से जो पुअर ब्लड फ्लो होता है, यानी कि ब्लड का सर्कुलेशन हमारी बॉडी में ठीक से नहीं होता। और मैंने आपको शुरू में बताया कि ब्लड सर्कुलेशन की वजह से, पुअर ब्लड सर्कुलेशन की वजह से ये Erectile Dysfunction की प्रॉब्लम आती है और इसकी वजह से Premature Ejaculation की प्रॉब्लम आती है। इसके अलावा एक और मेजर प्रॉब्लम है जिसको बोलते हैं मास्टरबेशन। वैसे तो एलोपैथी डॉक्टर या बहुत सारे लोग ये कहते हैं कि मास्टरबेशन एक नेचुरल प्रोसेस है, इसमें कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं है, लेकिन आयुर्वेद में हमेशा अपने सेमन को, अपने वीर्य को और अपने स्पर्म को हमेशा संग्रह करने के लिए, यानी कि रखने के लिए, ठीक से रखने के लिए बताया गया है, ताकि जब बीज अच्छा होगा तभी आपकी संतान अच्छी उत्पन्न होगी। तो ये जो मास्टरबेशन है ये एक गलत प्रैक्टिस है और इससे दूर रहना चाहिए। हमारी बॉडी में हम जो भी, भी कुछ खाते हैं, अच्छा है बुरा है, जो भी कुछ खाते हैं, उस खाने से रस बनता है, रक्त बनता है, मांस, मेद, अस्थि, मज्जा, शुक्र, ये सात तरह की धातु बनती हैं एज पर आयुर्वेदा। और आठवीं धातु बनती है आयुर्वेदा के हिसाब से, जिसको बोलते हैं ओज। ओज का मतलब होता है इम्यूनिटी। और अगर कोई मास्टरबेशन करता है तो आप समझिए कि वो अपनी इम्यूनिटी को वीक करता है और इसकी वजह से कई सारी उसको प्रॉब्लम्स आती हैं। दूसरी बात, जब कोई मास्टरबेशन करता है तो उस समय क्या करता है, जो पेनिस के ऊपर जो सॉफ्ट ब्लड वेसल्स होते हैं उसको वो डैमेज करता है, उसको वो हार्ड कर देता है, जिसको प्लास्टिसिटी बोलते हैं। और इसकी वजह से पुअर ब्लड सर्कुलेशन शुरू हो जाता है और इस पुअर ब्लड सर्कुलेशन की वजह से ये प्रीमेच्योर एजुकेशन और ये Erectile Dysfunction की प्रॉब्लम आती है। उसके अलावा अगर कोई बहुत ज़्यादा मास्टरबेशन करता है तो उसका जो सिमन है यानी कि जो वीर्य है वो पतला हो जाता है, थिन हो जाता है, जिसकी वजह से Premature Ejaculation होता है, जिसकी वजह से नाइट फॉल होता है। अब ये जो मैंने आपको बताया जो सिमन होता है, जो वीर्य होता है, वो पतला नहीं होना चाहिए, वो गाढ़ा होना चाहिए, वो थिक होना चाहिए, जिसकी वजह से ये जिसको भी प्रॉब्लम होती है Premature Ejaculation की, उसमें मेन प्रॉब्लम ये है, ये मैं आपको एग्जाम्पल समझा जाता हूँ। देखिए, अगर आपका सिमन, आपका वीर्य बहुत पतला होगा पानी की तरह, तो अगर आप पानी की बूंद डालेंगे बड़ी तेजी से नीचे गिरेगी। लेकिन अगर वो आपका सिमन, आपका वीर्य गाढ़ा है शहद की तरह, तो शहद भी अगर आप एक बूंद डालेंगे तो बहुत धीरे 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 नीचे जाएगा। यही प्रोसेस ड्यूरिंग सेक्सुअल रिलेशन ये आता है कि Premature Ejaculation इसलिए होता है क्योंकि वो जो सिमन है, आपका वीर्य है, वो बहुत पतला हो गया, जिसकी वजह से आता है। तो अगर वो सिमन, वो वीर्य गाढ़ा है तो फिर Premature Ejaculation नहीं होगा और आप प्रॉपर टाइम लेंगे और प्रॉपर टाइम लेने पर आप बिल्कुल ऑर्गेज्म तक जाएँगे। तो अभी हमने डिस्कशन किया Erectile Dysfunction की और अभी हमने डिस्कशन किया Premature Ejaculation पर। अब हम बात करते हैं कि Low Sperm काउंट, ये जो तीसरी और आखिरी प्रॉब्लम जो यहाँ पर डिस्कस करनी है हमें, वो है Low Sperm काउंट यानी कि शुक्राणु की कमी। ये जो शुक्राणु की कमी है, इसकी वजह से क्या होता है कि कई बार आप देखेंगे कि Erectile Dysfunction की कोई प्रॉब्लम नहीं है, इरेक्शन ठीक हो रहा है और उसके बाद Premature Ejaculation की भी इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी जो पार्टनर है वो कंसीव नहीं कर पा रही हैं, वो प्रेग्नेंट नहीं हो पा रही हैं। तो जब वो चेकअप कराते हैं तो पता चलता है कि वहाँ पर शुक्राणु की कमी है, यानी कि स्पर्म काउंट जो है बहुत लो है, जितना होना चाहिए उतना नहीं है। तो इसका जो रीज़न होता है, इसका रीज़न एक तो होता है कि उसके प्रोडक्टिव ट्रैक में कहीं ना कहीं ब्लॉकेज है। प्रोडक्टिव ट्रैक में ब्लॉकेज होने की वजह से वहाँ पर स्पर्म नहीं निकल पाता। दूसरा, लो हार्मोन लेवल की वजह से भी शुक्राणु में कमी होती है। तीसरा, इजेकुलेशन प्रॉब्लम जो होती है उसकी वजह से भी शुक्राणु ठीक से नहीं निकल पाते।
और अगर किसी की बॉडी में कीमो रेडिएशन यानी कि कैंसर के ड्यूरिंग ड्यूरिंग कैंसर किसी को कीमो हुआ है, रेडिएशन हुआ है, तो उसकी वजह से भी स्पर्म काउंट बहुत लो हो जाते हैं। या किसी को गर्म पानी से नहाने की आदत है तो गर्म पानी में बैठने से, गर्म पानी में नहाने से भी स्पर्म काउंट लो होते हैं। तो इसलिए ध्यान रखें कि आप 39 डिग्री से ज़्यादा सेल्सियस पानी से ज़्यादा ना नहाएं, नहीं तो उसकी वजह से भी स्पर्म काउंट लो होते हैं। तो अभी हमने तीनों प्रॉब्लम के बारे में बात करा, Premature Ejaculation के बारे में बात करा, हमने बात करा Erectile Dysfunction के बारे में, हमने बात करा Low Sperm काउंट के बारे में। अब हम बात करते हैं कि इसका ट्रीटमेंट क्या है, यानी कि अगर हम घरेलू इलाज बोले ट्रीटमेंट हो तो क्या है। किसी को भी हमारे देश में अगर ये प्रॉब्लम होती है तो सबसे पहले वो एक सेक्स स्पेशलिस्ट के पास जाता है। और ये जो सेक्स स्पेशलिस्ट होते हैं ये एलोपैथ के भी हो सकते हैं, आयुर्वेद के भी हो सकते हैं, यूनानी के भी हो सकते हैं। मोस्टली लोग आयुर्वेद और यूनानी वालों के पास भी जाते हैं। लेकिन ये जो आयुर्वेद और आयुर्वेद और यूनानी वाले होते हैं ये बेसिकली क्या करते हैं, स्वर्ण भस्म, शिलाजीत, जाफरान, कस्तूरी और अंबर, इनके नाम पे वो आपको कुछ चूरन बना के और पुड़िया में करके, अक्सर लोग ऐसा करते हैं, मैं सबकी बात नहीं कर रहा, अक्सर जो आयुर्वेद और यूनानी वाले होते हैं वो अक्सर ये जो एलोपैथ की दवाइयाँ होती हैं, सेक्स टैबलेट होती हैं, ये टेडलाफिल और वियग्रा, इसको पीस कर उसको पुड़िया बना कर दे देते हैं। और इसको खाने से क्या होता है कि एकदम से बहुत अच्छा रिलीफ मिलता है, एकदम से बहुत अच्छा उसको लगता है कि यस मैं बिल्कुल ठीक हो गया। लेकिन ये आगे चल के बहुत ही खतरनाक स्थिति पैदा होती है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर आप किसी से भी अपना इस तरह का इलाज करा रहे हैं, चाहे वो यूनानी हो चाहे वो आयुर्वेदा हो, और अगर आपको वो ये दवाई देता है, कुछ इस तरह की दवाइयाँ देता है, तो आपको कैसे पहचानना है कि ये दवाई सही है या गलत है। यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपने किसी से ट्रीटमेंट लिया और उन्होंने वो दवाई बना के दिया आपको, वो दवाई लेने के बाद अगर आपको तुरंत रिजल्ट दिखे, यानी कि जैसे आपने दवाई खाई, दवाई खाने के 15-20 मिनट, आधा घंटा, एक घंटे के अंदर अंदर अगर आपका इरेक्शन शुरू हो जाता है तो समझिए कि वो ठीक नहीं है। अगर आपका बीपी बढ़ने लगता है तो समझिए दवाई ठीक नहीं है। अगर आपका सिर भारी होने लगे, आंखें लाल होने लगे, नाक आपके जाम होने लगे, कान आपके गर्म होने लगे और रिलेशन बनाने के बाद अगर आपको वीकनेस लगे, कमज़ोरी लगे, तो समझिए कि जो दवाई जो आयुर्वेद के नाम पर या यूनानी के नाम पर आपको दी गई है, ये दवाई सही नहीं है। एलोपैथ तो सही है ही नहीं, लेकिन उसके अलावा भी अगर कोई आयुर्वेदिक या यूनानी दवाई लेके आपको ये सिम्टम्स आते हैं तो समझिए कि वो गलत दवाई है। अगर कोई दवाई आयुर्वेदिक होगी, ओरिजिनल होगी, सही होगी, तो ये कोई भी सिम्टम्स नहीं आएंगे। इसका मतलब आपको तुरंत रिजल्ट नहीं दिखेगा, आपका बीपी कभी नहीं बढ़ेगा, आपका सिर भारी नहीं होगा, आपकी आंखें लाल नहीं होगी, आपका नाक जाम नहीं होगा, आपके कान गर्म नहीं होंगे और रिलेशन बनाने के बाद आपको हमेशा फ्रेशनेस लगेगी। इरेक्शन बनाने के बाद कभी आपको वीकनेस नज़र नहीं आएगी। तो अगर ये आप विशेष ध्यान रखें जब भी आप किसी से इसका ट्रीटमेंट कराएं। तो जैसा मैंने आपको बताया कि जब भी ये कोई दवाई देते हैं, ये दवाई क्या करती है, आपके ब्लड फ्लो को टेम्परेरी इंक्रीज कर देती है। ये जो दवाइयाँ हैं आपके ब्लड फ्लो को बढ़ा देती हैं। जब ब्लड फ्लो बड़ी तेज़ी से बढ़ेगा तो मैंने आपको पहले बताया था कि blood flow, poor blood circulation की प्रॉब्लम है, फिर आपको इरेक्शन की प्रॉब्लम नहीं आएगी। लेकिन ये आपके हार्ट, किडनी, लीवर, ये तीनों को डैमेज करता है अगर आप इस तरह की दवाइयाँ लेते हैं। आपकी आईसाइट को वीक करता है, आपकी मेमोरी को लॉस करता है। तो हमेशा ध्यान रखें कि आप इस तरह की कभी भी कोई दवाई ना लें जिसकी वजह से वो सब सिम्टम्स आएँ और जिसकी वजह से आपको ये किडनी, लीवर और आपका हार्ट डैमेज हो, जिसकी वजह से आईसाइट और आपकी मेमोरी लॉस हो। इसका आप विशेष ध्यान रखें। अब हम बात करें अपने यहाँ के ट्रीटमेंट की। भारत पैथी हेल्थ केयर ये हमारा एक ऑनलाइन वेलनेस प्लेटफॉर्म है जहाँ पर हम ये सारे एक्यूट और क्रॉनिक डिजीज़ का ऑनलाइन ट्रीटमेंट करते हैं। हमारे साथ जित-, जो जुड़े हुए जितने भी एक्सपीरियंस बीस बीस चौबीस चौबीस साल के जो आयुर्वेदाचार्य हैं, बी एम एस डॉक्टर्स हैं, एम बी बी एस डॉक्टर हैं, इलेक्ट्रो होम्योपैथी डॉक्टर हैं, ये सब डॉक्टर हैं, इनका अपना एक्सपीरियंस के हिसाब से और पर्सनल जो एक्सपीरियंस है उसके हिसाब से हम उसका ट्रीटमेंट करते हैं और इसीलिए बहुत आसानी से पेशेंट ठीक होते हैं। तो अब हम बात करते हैं कि जो हम जो ट्रीटमेंट करते हैं, जो Erectile Dysfunction की कमी की वजह से या Premature Ejaculation का हम जो ट्रीटमेंट करते हैं उसके बारे में आपको बताता हूं कि अगर आपको किसी को भी ये दिक्कत है तो आप भी ये कर सकते हैं आसानी से। उसके लिए करना ये आपको ये है, सबसे पहले डॉक्टर विश्वरूप राय चौधरी की D I P diet. D I P diet क्या है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उसे देखिए डी आई पी डाइट कैसे आपको लेनी है। डी आई पी डाइट शुरू कीजिए। ध्यान आपको ये रखना है कि जो प्लेट वन है यानी कि जो सैलेड है वो आपको शाम को सूरज छिपने के बाद नहीं खाना है, ये आपको ध्यान रखना है। खट्टी चीज़ें आपको बिल्कुल नहीं खाना है अगर आपको ये सब प्रॉब्लम है। इसके अलावा आयुर्वेदिक औषधि के लिए आपको कुछ सामान चाहिए जो आप घर पे बना सकते हैं, जैसे सिद्ध मकरध्वज पा-, पाँच ग्राम चाहिए, अभ्रक भस्म पाँच ग्राम चाहिए, वंग भस्म आपको पाँच ग्राम चाहिए, लोह भस्म पाँच ग्राम चाहिए, शिलाजीत आपको दस ग्राम चाहिए और उटगन बीज के ट्वेंटी ग्राम चाहिए। तो ये जो आप सब चीज़ तैयार कर लीजिए। करने के बाद इसको करना क्या है, इन सभी को पहले खरल में डालकर और दो घंटे तक उसकी घुटाई करनी है। दो घंटे तक बहुत अच्छी से उसकी घुटाई कीजिए। घुटाई करने के बाद देशी पान के पत्तों का रस निकालकर उसके अंदर डालिए। देशी पान के पत्तों का रस कितना डालना है जिससे वो सब चीज़ ठीक से गीला हो जाए, ठीक है, पेस्ट बन जाए उसका, बहुत ही, अ, मतलब सॉलिड सा पेस्ट बने उतना रस चाहिए, वो डालिए। डालने के बाद चने के बराबर इसकी सबकी गोलियां बना लें और गोलियां बनाने के बाद आपको ये गोली सुबह शाम रात को खाने के एक घंटे के बाद एक एक गोली रोज खानी है। या तो गर्म, अ, दूध से ले सकते हैं या गर्म पानी से ले सकते हैं। अगर दूध से लें तो ए टू गाय मिल्क होना चाहिए, वरना गर्म पानी से भी आप ले सकते हैं। आयुर्वेद में अक्सर जो ये दवाइयाँ दी जाती हैं वो गाय के दूध से दी जाती हैं, तो इसलिए मैंने आपको ये बताया।
कम से कम इसको आप दो से तीन महीने ज़रूर करें। खट्टी चीज़, मिर्च मसाले वाले भोजन ये आपको नहीं लेना है। तो इतना आपको ध्यान रखना है, ये जो आप देख रहे हैं इतना आपको ध्यान रखना है। तो अगर आप इतना सब करेंगे तो आपको काफ़ी रिलीफ मिलेगा। <clears throat> अब हम बात करते हैं Low Sperm काउंट यानी शुक्राणु की कमी की। अभी हमने पीछे जो ट्रीटमेंट बताया था वो बताया था Premature Ejaculation या Erectile Dysfunction का। ये जो ट्रीटमेंट मैं आपको बता रहा हूँ ये है Low Sperm काउंट का। सबसे पहले वही आपको DIP Diet लेनी है जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, और आपको सनसेट के बाद प्लेट नंबर वन यानी कि वो सलाद नहीं लेना है, खट्टी चीज़ें आपको नहीं खानी है। इसके बाद आयुर्वेदिक चीज़ें जो हैं उसमें असगंध यानी कि अश्वगंधा, अश्वगंधा का जो पाउडर होता है वो लें सौ ग्राम, सफ़ेद मूसली सौ ग्राम लें, गोखरू लें सौ ग्राम, सालम पंजा सौ ग्राम है, सालम मिश्री पचास ग्राम है, इमली बीज के गिरी पचास ग्राम है, नारियल दरियाई पचास ग्राम, सिंघाड़ा पाउडर पचास ग्राम, सौंठ पाउडर पच्चीस ग्राम और धागे वाली मिश्री छः सौ पच्चीस ग्राम। ये जो सामान आप देख रहे हैं ये सारा सामान ले लें। लेने के बाद इन सबको पीसकर पाउडर बना लें। पाउडर बनाने के बाद आपको पाँच ग्राम यानी कि एक चम्मच रोज सुबह खाना खाने के बाद इसको गर्म दूध से लेना है। दूध ए टू गाय का यानी कि देसी गाय का होना चाहिए, नहीं दूध लें तो आप गर्म पानी से भी इसको ले सकते हैं। कम से कम इसको दो से तीन महीने का जरूर लें और खट्टी और मसालेदार भोजन नहीं लेना है, इसका आप विशेष ध्यान रखें। और यहाँ पर मैं आपको विशेष एक नोट एक बताना चाहता हूँ कि अगर आपको किसी भी तरह की कोई बीमारी है, कोई दवाई ले रहे हैं, तो फिर ये सब ट्रीटमेंट खुद ना करें, ये किसी आयुर्वेदाचार्य के, बीएमएस डॉक्टर के अंडर में करें या किसी और डॉक्टर के, स्पेशलिस्ट डॉक्टर के अंडर में ही ये ट्रीटमेंट करें, खुद ये ट्रीटमेंट ना करें अगर आपको कोई भी किसी भी तरह की परेशानी है। इसके अलावा जितने भी पेशेंट हैं, चाहे वो Erectile Dysfunction के हो, Premature Ejaculation के, Low Sperm काउंट के हो, उनको ये जो कुछ फूड है ये बहुत फायदेमंद है, इस फूड को वो ज़रूर लें। जैसे मसूर दाल, मसूर दाल में फॉलिक एसिड होता है, इस दाल का पानी पिए, ये बहुत फायदेमंद होगा। इसके अलावा जिंक फूड जैसे बीन्स हो गया, ओट्स हो गया, मूंगफली, तिल, लहसुन, ये ज़रूर अपनी डाइट में शामिल करें। इसके अलावा ओमेगा थ्री फैटी एसिड के लिए तीन चार अखरोट वो रोज खाएं, उनको बहुत फायदा होगा। और ध्यान ये रखें कि रात में सोते समय टाइट अंडरवियर ना पहने और रात में जीन्स पहन के ना सोएं, मतलब टाइट कपड़े जितने कम पहनेंगे उतना वो फायदा होगा उन्हें। और उसके बाद गर्म पानी से ज़्यादा ना नहाएं, यानी कि अगर उनतालीस डिग्री से ज़्यादा टेम्परेचर का पानी है तो उसमें ज़्यादा ना बैठें, उसमें ज़्यादा ना नहाएं, इससे उन्हें नुकसान होगा। और एक दो केले रोज खाएं, ये बहुत ही फायदेमंद होगा और इसमें आपको दो से तीन महीने के अंदर बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा अगर आप ये सब करते हैं। और अगर आपने ये सब ठीक से किया तो कुछ ही महीनों में आप दुनिया के मोस्ट हैप्पीएस्ट कपल बनेंगे, ये मेरा आपसे वादा है। मुझे उम्मीद है एक वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बेल आइकन को प्रेस करके सब्सक्राइब करें ताकि वीडियो आप तक पहुंच सके।
अगर आप चाहते हैं कि आप कोई भी ट्रीटमेंट हमारे अंडर में लेना चाहते हैं, हमसे लेना चाहते हैं, तो आप इस नंबर पर WhatsApp करें Consult, और आपको डिटेल WhatsApp कर दी जाएगी हमारे ऑफिस से, या आप मेरी website Manas Samarth dot com slash consult पर जाकर फॉर्म भरकर आप हमसे Consult करके ट्रीटमेंट ले सकते हैं, अपना डाइट प्लान बना सकते हैं और आयुर्वेदिक औषधि के बारे में आप जान सकते हैं। Thank you so much अपना वैल्यूएबल टाइम देने के लिए, इस वीडियो को देखने के लिए। जल्दी मिलते हैं एक नई प्रॉब्लम उसके सोल्यूशन के साथ। तब तक आप अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें। मिलते हैं तब तक, नमस्कार।